जय माता दी सभी को। आज navratri का है आठवां दिन और डिनर में बन रहे थे आज व्रत के कोफ्ते। जैसे नॉर्मली कोफ्ते बनते हैं वैसे ही बनेगा, बस इसमें चेंज किया है, इसमें घिया के साथ हमें समा के चावल का आटा लेना है और कम गैस पे इसे फ्राई करना है। अगर तेज़ गैस पे करेंगे तो ये ख़राब हो जाएंगे, तो इन्हें थोड़ा लाइट ब्राउन होने दे देते हैं। तब तक हम थोड़ा ग्रेवी देख लेते हैं। ग्रेवी हमने बनाई है सिर्फ टमाटर से और व्रत के जो मसाले होते हैं उससे। तब तक हमारे जो कोफ्ते हैं वो ऑलमोस्ट हो चुके हैं फ्राई और इनको हम ग्रेवी में डाल देते हैं। देखिए ज़रा चेक करो, अब हमने डाल दिया। और इसमें एक चीज़ ये ध्यान रखना कि हमें इसे सिर्फ आराम आराम से मिक्स करना है, क्योंकि हम ज़्यादा तेज़ मिक्स करेंगे तो ये ख़राब हो जाएंगे। और अपने हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं, थोड़ा लिक्विड बना सकते हैं इसको, ग्रेवी को। ये है व्रत की दूसरी सब्ज़ी, आलू की, सूखे आलू की सब्ज़ी। और व्रत का हलवा भी बना है आज। तो ये है व्रत का हलवा, सिंगाड़े के आटे से बना है ये। तो सिंगाड़े के आटे से ये व्रत का हलवा, क्योंकि थाली बना रही थी मम्मी। और ये अब मंदिर में लगने जा रहा है भोग। आ, देख रहे हैं आप, डैडी कर रहे थे पूजा, तो अब लग रहा है भोग की थाली। और ये है हमारी आज भोग की थाली। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। जय माता दी सभी को।